अब आप सोच लो कि what is the reason behind inserting a chip into the body well it's all about health science basically यहां पर मैं आपको metabolic scores के बारे में health related data बात करके कोई समझाने वाला नहीं हो but I'll talk in very simple terms और मैं अज बात करें हो एक start-up के बारे में जिननों मुझे बेजा है उनका latest product जिसका नाम है ultra human now that's the name of the company which clearly says deep health insights and this is a product called as ultra human which will make sure कि भई आपके body के अंदर आप जो भी खाते हो उससे आपको body को कैसे body कैसे react करती है प्लस आपके body को पर कैसे वो effect करता है तो यहाँ पर आप डिस्कावर कर सकते हो metabolic score को उसी के साथ-साथ बेसिकली एक छोटी सी chip है जिसका नाम है ultra human cyborg जिसे आप insert करते हैं और वो continuously आपके sugar levels को monitor करता है और उससे आपो पता चलता है कि भाई अगर आपने सुबस अरली morning empty श्रमक में अगर आपने 2-4 biscuits खा लिये या फिर शक्कर वाली चाय पी ली तो कैसे body react करती है किस तरह से energies distributed body के अंदर और उसी के साथ-साथ आप इन सब data points के basis पे decide कर सकते हो कि भाई आपके लिए क्या खाना बेटर रहेगा Is it having idli is better in the morning or is it probably fresh fruit juice तो आप use करोगे इस tracker को जो मैं भी आपको दिखाता हूँ उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि भाई क्या है आपके लिए एक better food option अगें अगर आपके body में blood sugar level ज्यादा है या फिक कम है then definitely आप already कुछ नकुछ monitors यूज़ कर रहे होगे trackers यूज़ कर रहे होगे कि मैं सब डेटा समझ सकता था कि भाई क्या खाने से अगर मैं जो रगुलर टी पी रह था उसके बदले अगर मैं जाता हूँ green tea के लिए तो is it making a difference or not वो सब मुझे समझना था and this is one product जो मैं पिछले almost 20 दिन से यूज़ कर रहा हूँ फर्स ट्रैकर चलता है पंदरा दिन के लिए और इसके बाद आपको चेंज करना पड़ता है so हर पंदरा दिन आपको यहां पर इंटिग्रेट कर देता हूँ ताकि Apple Health App के अंदर complete fitness data मुझे मिल जाए लेकिन this is something which is quite interesting तो let us quickly first take a look at the ultra human package दोसर सबसे पहले हम करते हैं इस package की unboxing और यहां पर clear mention है deep health insights box के ओपर और side में लिखा हुआ है ultra human with the company details मतलब address आगे बढ़ते हैं फटा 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 से इस box को खोल देते हैं और यहां पर जैसे हम लोग खोलते हैं हमारे सामने हैं कुछ स्टिकर्स और यहां पर हमें मिल जाते हैं टोटल छे स्टिकर्स उसी के साथ साथ यहां पर एक handling instructions booklet है कि कैसे आप इस sensor को apply कर सकते हो complete details आपको मिल जाते हैं मतलब basically very important reading manual आगे बढ़ते हैं तो information booklets मिल जाते हैं जहां पर complete detail है मतलब metabolic के बारे में और health insights के बारे में क्या क्या चीज़ें आपको मिलेंगे और कैसे आप इस data से benefit कर सकते हो चलिए यह है basically एक applicator जिसको जैसे आप इस box को खोलो गई यहां पर आपके सामने कुछ इस तरह से दिखेगा थोड़ा सा अगर आप इस reading manual को ध्यान से पड़ोगे तो इसे आप आराम से setup कर सकते हो अपने हाथों के ओपर यहां पर जो alcohol wipe से उसे अपने हाथ को साफ कर दीजिए और अब मैं जिस तरह से इस sensor को अपने हाथ पर लगा रहा हूं उसी तरह से आप अपने हाथों के ओपर आराम से कर सकते हो जैसे sensor setup आपके हाथ के ओपर complete हो जाता है अब मैं आपको दिखाता हूं इनके application का एक complete overview सबसे पहले तो आपको इनका application डाउलोड करना है and then since I am using the beta version यहां पर मुझे separately access मिलता है but then basically आपको अपने bio sensor को पहली बार अपने smartphone के साथ पेर करना पड़ेगा यहां पर basically आपके phone को सिर्फ आपको उस एरिया में आके सिर्फ scan करना है basically नजदीक में लेगा के tap करना है and then within a few seconds जैसे आप देख सकते हो steps आपको दिख रही है आपके ओपर आपका setup हो जाएगा complete अब मैं आपको दिखाता हूं इस आपका complete overview अब यहां पर जैसे आपको दि दिखाना चाहता हूं मेरे पिछले 15 देज का data जो यहां पर record किया गया है so from 21st to 5th so basically यहां पर 15 देज का exact data है जिसके बाद उसकी battery complete होगी और आप देख सकते हो कि day first day मत अब complete होने के बाद मैंने अपना जो metabolic score था basically यहां से यह मुझे data दिखाने शुरू करता है it also picks the data from my apple health application or you can say the apple watch और यहां पर मेरा sleep time sleep end कब और यह automatically track हो गया food data basically मैंने जो भी खाया था I had dirty and digestive biscuits और आप देख सकते हो कि सिफ digestive biscuits खाने के बाद भी मेरा you know blood sugar level बहुती ज्यादा spike हो गया it went till 140 but then my lunch I had sprouts at 10 a.m. then I had probably an orange juice तो यह सब data मतलब add करते करते 12 बजे मैंने apple खाय था then I had lunch which was boiled rajma and all this food basically और आप यहां पर यहां पर यह भी notice कर सकते हो कि जब मैंने सोन पापड़ी खाई जो हम लोग सोचते हैं कि भाई सोन पापड़ी चॉक्रेट खाने से हमारा sugar levels high हो जाएंगे वह actually spike नहीं हो है when compared with digestive biscuits in the morning which had actually a good amount of sugar तो यह सब चीजें हमें यहां पर पता चलती है I also went on an evening walk because of which the sugar levels actually dropped तो यह सारा real time data हमें मिल जाता है metabolic score बन जाता है everyday basis पे कि भाई हर दिन कितना हमें score मिल रहा of course I was just randomly showing you some date and that was one of the best days let's go with the next one यहां पर आप दिख तो score बहुत ही कम हो किया था and that was again probably because यहां पर I probably changed something and something which triggered this bad score so let me just tap here yes and that is white rice so you can see white rice के कारण मेरा blood sugar level 160 तक पीक हो गया and I should have probably avoided that and for dinner I had poha again poha is also made out of rice so basically sugar level spike तो यहां मेरा total data भी यहां पर खराब हो गया but then you can see that this all insights यह आपको actually काम में मिलता है कि आपने कितने मिजे क्या खाया था और उसके हिसाब से आपका क्या score निकल के आता है and late night eating is also bad तो देख सकते हो 10.45 p.m. I had some cashew nuts इसके कारण मुझे score बहुत ही कम हो गया so this is the kind of insights which we get here and this all gets recorded आपका continuously score बहुता है आपके score के साब से यहां पर coach भी आपको मिलता है basically यहां पर आपको पता चलता है कि metabolism score is between 0 to 100 and you should try to make it to the highest I mean whatever is the best we could do and I think only once I could cross 80 and yeah there were few more instances of over 80 but then you know it was also hitting 69 the last day and I think वो होगा for some specific reason तो यह सब चीजें हमें पता चलते हैं कि बहुत हमें क्या खाने से हमारे blood sugar level spike हो रहे हैं जिसके कारण हमें अच्छलेशने स्वील होता है हमारे energy level suddenly gear जाते हैं तो हमें अच्छाने भूख लगती है तो उस हिसाब से हमें यह सब डेटा पॉंट्स इस अप्लिकेशन के अंदर मिल जाते हैं यह नहीं थे क्या है दूटक देंसरे में अदम मिल्다음 जाते हैं न्चलेशने प्रोकलोंलेशने ट्रूंट्स र수 अईर्धTrust का क्या रहुए क्या जाते हैं तो यह सब डेटापॉइंट हमें यहां इसी एप्लिकेशन के अंदर तोटली मिल जाते हैं अभी अगर मैं बात करता हूं तो सेटप बहुत ही इजी है मैं यह से आपको पहले बताया था अब जाते हूं जाते हैं यह ऐख अपके हाथ में लग जाता है अब मैं आपसे बाता हूं मेरे टोटल फईनल ओर ऐवर ऐक्सपीरियंस के भारे में So guys, I am at least personally pretty much impressed with this ultra-human cyborg जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, again this is my personal experience Yes, the biggest issue जो मुझे अभी तक लगा है वो ये है कि भई जो डेटा यहां पर जो अमेजिंग डेटा है वो सब कुछ Apple के health app के अंदर इंटेगर नहीं होता है फिलहाल के लिए And that is something which I personally feel is the biggest con as of now But company ने बोला है कि अभी recently Garmin जो उनके अवेलेबल हो चुका है आने वाले समय में सब डेटा आपको इसी Apple ecosystem में भी मिल जाएगा Again, that's a personal feedback और मुझे पता है काफी Apple users हमें फॉलो करते हैं तो उनके लिए भी ये feedback जरूरी है But then, till that time, सब डेटा उनके खुद के अप में जाता ही है Ultra Human application में So, whenever that's available, I'm pretty much sure पूरा डेटा वहां से export हो जाएगा और Apple Health ecosystem में इंपोर्ट हो जाएगा But then, if you know someone who is actually having sugar levels जहां पर उनको मॉनिटर करना है अपने sugar levels को तो मुझे लगा कि इस्ट डेली प्रिकिंग चोटा सा मदलब ब्लड सैंपल लेकर डेटा चेक करने से अच्छा है कि अप कंटीनिवसली रियल-time डेटा को मॉनिटर करो और फिर अप सोचो कि भई मेरा परसनल सेलेशन दो यह रहेगी कि पहले एक हफते तक आप कुछ मत करो इसे लगा दो और आपकी जो रिगलर लाइफस्टाइल थी उसी को कंटीनिव कीजिए कि अपने सुगर में क्या खाया शाम में क्या खाया मतलब जो भी आप फुट इंटेक लिए डेटा करो अपने लेवल और फुट यह इंटेकिंग काफी लोग मतलब बहुती बड़ा सा ग्लास भर के जूस पी लेते हैं मिक्षेक पी लेते हैं बहुती बड़ा एक केक खा लेते हैं उससे ज्यादा अच्छा है कि क्रेविंग अगर आपको रिश्य की अगें डिस मैं परसनल सेश आप लोग अगर यूस करना चाहते हो आप भी जा सकते हो उनकी लिंक है डिस्क्रिप्शन के अंदर अगर आपको वीडियो यूस लगा तो वीडियो को लाइक के दीजिए अगर आप जानते हो किसी को जिनके शुगर लेवल ज्यादा है तो यह वीडियों के साथ शेरी कर उनके लिए तो आपको मिलता हूं हमारे अगली वीडियो में तब तक के लिए बुल पाई